हम इमेजिन कर सकते हैं कि कितने लोगों को छुटकारा मिल जाएगा काफिरों से।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
ब्लास्फेमी का कानून मुस्लिम समाज मांग कर रहा है। नुपुर शर्मा के केस के बाद मांग और तेज हो गई कि ब्लास्फेमी का कानून भारत देश में आना चाहिए। ब्लास्फेमी के कानून में इनकी क्या एक्सपेक्टेशन है और क्या सजा होनी चाहिए? मैक्स टू मैक्स ये चाहते हैं कि डेथ डेथ पनिशमेंट होनी चाहिए। आज मैं आपके सामने, सबके सामने कह रहा हूँ हिंदुओं की तरफ से, और चलो हिंदुओं की मैं पूरी जिम्मेदारी नहीं लेता, मैं एज अ HINDU कह रहा हूँ ब्लास्फेमी का कानून आना चाहिए। मैं एज अ HINDU कह रहा हूँ कि ब्लास्फेमी का कानून इसलिए आना चाहिए कि भारत के पक्ष में है। एक दिन 24 घंटे नहीं लगेंगे अगर इस कानून का पालन करवा दिया गया सरकारों द्वारा, लोगों को पकड़ लिया गया, अरेस्ट कर लिया गया, जेलों में भर दिया गया, तो लगभग 10-20 करोड़ लोग विद इन 24 आवर्स पकड़े जाएंगे। 10-15 करोड़ तो आराम से पकड़े जाएंगे, बहुत आराम से। और भारत से एक बहुत बड़ा आ, खतरा डल जाएगा और दुनिया से भी थोड़ा सा। क्यों? मैं नाम नहीं लूँगा, लेकिन आपको समझना पड़ेगा कि वो कौन सी कम्युनिटी है कि दिन में पाँच पाँच बार चिल्ला चिल्ला के कहती है कि मेरा ही भगवान, मेरा ही गॉड, मेरा ही अल्लाह, जो भी मैं टर्म दूँ, जिसको मैं मानता हूँ वही सबसे ज़्यादा रिस्पेक्टेबल है, वही सबसे ज़्यादा पूजनीय है, उसके बराबर में भी कोई नहीं है, उससे ऊपर भी कोई नहीं है, उसके अलावा कोई पूजने लायक ही नहीं है। ये दिन में 5 बार बोला जाता है, ज़्यादा भी हो सकता है। और मौका पड़ने पे जब किसी जैसे मंदिर, मस्जिद, इन सब मामलों में जब बहसें होती हैं, वीडियोज़ वायरल होती हैं, तो सबसे ज़्यादा तादाद में यही पक्ष मजाक उड़ाता है। जैसे ज्ञानवापी वाले मामले में नुपुर शर्मा ने एक कमेंट किया, जिंदल ने एक ट्वीट किया, ठीक है, उससे कई गुना बड़ी तादाद में और उससे पहले से ये लोग करते हैं। तो आप रेशियो देखेंगे तो टेन इस टू टू का रेशियो होगा या 1 का रेशियो होगा। तो आप समझिए कि अगर कार्रवाई शुरू हुई तो डे 1 पे 24 घंटे के अंदर अंदर बहुत बड़ी तादाद कटघरे में होगी, एफआईआर दर्ज होगी, जेल में हो सकते हैं। और कुछ समय की हियरिंग के बाद अगर इन्हें फांसी दे दी गई जैसा इन्हीं की इच्छा है, तो हम लोग इमेजिन कर सकते हैं कि कितने लोगों को 72 हूरें मिल जाएंगी।
आप दो ना, आप दो ना।
हम इमेजिन कर सकते हैं कितने लोगों की ख्वाहिशें पूरी हो जाएंगी जन्नत जाने की। हम इमेजिन कर सकते हैं कि कितने लोगों को छुटकारा मिल जाएगा काफिरों से। हम इमेजिन कर सकते हैं कितने लोग खुश होंगे जब जन्नत में इनको हूरों के हाथ से शराब पीने को मिलेगी। जो चीज़ें, मतलब कॉन्ट्रडिक्शन है कि जो चीज़ें यहाँ मना है वो सब कुछ उससे कई गुना बड़ी तादाद में ऊपर मिल रहा है। मज़े मज़े हैं, पार्टी पार्टी है। किसी की भलाई के लिए, एक बहुत बड़ी कम्युनिटी की भलाई के लिए ब्लास्फेमी का लॉ आ जाना चाहिए और लागू हो जाना चाहिए और बिल्कुल अमल में ला के सजा वजा करके इंतजाम करके भेज देना चाहिए। और मैं चाहता हूँ जनता भी इस बारे में कमेंट करे, अपनी राय दे और वीडियो को शेयर करे और नए हो सब्सक्राइब भी जरूर करेगा। फिर मिलते हैं अगले में। जय हिंद, वंदे मातरम।
तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए।